कुंभ के मौके पर संगम में डुबकी लगाकर अपनी आस्था को आयाम देते हैं लाखों करोड़ों श्रद्धालु। लेकिन जब आप संगम में डुबकी लगाने वहां पहुंचेंगे तो आपका सामना होगा अघोरी साधुओं से, जिन्हें देखकर आपको थोड़ा डर लगेगा, थोड़ी उत्सुकता होगी, थोड़ी कश्मकश होगी। आपके मन में सवाल उठने लगेंगे। सवाल ये कि आखिर कौन होते हैं अघोरी, इनकी दुनिया कैसी है, ये कहां रहते हैं, क्यों इंसान होते हुए भी ये समाज का हिस्सा नहीं है। लेकिन महज इतने सवाल आपके मन में नहीं उठेंगे। उस समय आपके मन में वो सारी बातें दौड़ने लगेंगी जो आपने कभी ना कभी अघोरियों के बारे में सुनी होंगी। जैसे कि वो नरमुंड क्यों पहनते हैं, वो मृत शरीर के साथ संभोग क्यों करते हैं, लेकिन वो ऐसा क्यों करते हैं। ये सारे सवाल आपके मन में उठेंगे। आखिर कौन होते हैं अघोरी, कैसे बनते हैं अघोरी, ये सब कुछ आप आज के हमारे इस वीडियो में जानेंगे। नमस्ते, मेरा नाम नितिश ठाकुर है और आप देख रहे हैं JANHITTIMES। अघोरी का अर्थ वैसे तो होता है कि जिससे आपको डर ना लगे, लेकिन इनकी वेशभूषा और इनकी कहानी इससे बिल्कुल विपरीत होती है। अगर आप अघोरियों को खोजने निकले तो वो सिर्फ आपको दो जगह दिखाई देंगे, पहला शमशान और दूसरा कुंभ के मेले में, जहां आप उन्हें दिन के उजाले में देख सकेंगे, वरना इन्हें आप कहीं नहीं खोज सकेंगे और ना ही देख सकते हैं। ये कभी भी दुनिया को अपना हिस्सा ही नहीं मानते। ये बाकी साधुओं से काफी अलग होते हैं। ये पूजा केवल भगवान शिव और मां काली की ही करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इनका मानना है कि मोक्ष का रास्ता केवल भगवान शिव ही हैं, बाकी और किसी भी भगवान या देवता में विश्वास नहीं करते हैं। ये सब कुछ आपने अघोरियों के बारे में जाना, लेकिन अघोरी बनते कैसे हैं, ये अपने आप में हैरान करने वाला वाक्य है। चलिए चलते हैं हम अब अपने अगले पड़ाव पर, ये जानने के लिए कि आखिर अघोरी बनने के लिए क्या कुछ करना पड़ता है या फिर कितना मुश्किल है अघोरी बनना। अघोरी बनने का पहला पड़ाव होता है आपके अंदर किसी के लिए किसी भी प्रकार का कोई नफरत, कोई द्वेष नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी के लिए नफरत या गुस्सा रखते हैं तो आप दुनिया का हिस्सा बन जाते हैं। इसके बाद इन्हें कहा जाता है कि आपको वो सब कुछ करना है जिससे समाज डरता है या फिर जहां जाने से बचता है और जिन चीजों से खौफ खाता है, जैसे कि रात के समय कोई भी शमशान में जाने से बचता है तो अघोरी उसी समय शमशान में जाते हैं। लाश, मुर्दे, कफन, अंतिम संस्कार की चीजें, इन सब चीजों से भी लोग भागते हैं। लेकिन अघोरियों से कहा जाता है कि आपको इन चीजों के करीब जाना है, क्योंकि इससे पता चलता है कि ये दुनिया क्या है और दुनिया का खात्मा क्या है।
साथ ही अघोरियों को खुशबू बदबू किसी भी चीज से कोई मतलब नहीं है और वो किसी भी चीज को खा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ गाय के मांस को छोड़कर वो कुछ भी खा सकते हैं, अब चाहे वो इंसान ही क्यों ना हो या फिर सड़ी हुई लाश ही क्यों ना हो। और वो ये सब इसलिए करते हैं ताकि वो अपने भावनाओं को त्याग कर सकें और अच्छी बुरी इन सभी चीजों से बहुत ऊपर उठ सकें। और यही कारण है कि लोग अघोरियों से भागते हैं। कई बार अघोरी लाशों के साथ संभोग भी करते हैं और अघोरियों के शमशान में जाने का कारण यह होता है कि वहां उन्हें एकांत मिलता है, क्योंकि वहां कोई भी जल्दी नहीं जाता और ज्यादातर अघोरी रात के समय में शमशान में ज्यादातर अपनी साधना करते हैं, क्योंकि उस समय वहां कोई भी जाने की हिम्मत नहीं करता। अघोरी शमशान में तीन प्रकार की साधना करते हैं। पहला शमशान साधना, दूसरा शव साधना और तीसरा शिव साधना। शिव साधना करने के पीछे की मंशा उनकी केवल यह होती है कि भगवान शिव उन्हें मोक्ष के चक्र से बाहर निकालेंगे और इसलिए वो शिव को ही अपना भगवान मानते हैं। अघोरियों का इतिहास हजारों साल पुराना है, जिसकी शुरुआत बनारस से हुई थी। अब इस बीच आपके मन में सवाल आया होगा कि आखिर अघोरियों के पास उनकी पूजा के लिए शव कहां से आता है? तो वो आता है गंगा नदी से। दरअसल जो शव गंगा नदी में प्रवाहित किए जाते हैं उन्हें अघोरी खींचकर अपने पास ले आते हैं और उसका इस्तेमाल वो अपनी चीजों के लिए करते हैं। अब जरा आप अघोरियों के इतिहास पर नजर डालिए। अघोरियों के इतिहास को अगर हम पढ़ें तो सबसे पहले अघोरी थे baba keenaram, जो कि 150 साल की उम्र तक जिंदा थे और 18वीं शताब्दी में उनका देहांत हो गया। लेकिन उन्होंने मृत्यु से पहले दुनिया को अघोरी की जिंदगी से परिचित करवाया था और साथ ही उन्होंने दिया था अवधूत गीता, जिसे भगवान दत्तात्रेय ने लिखी थी। और यही अवधूत गीता अघोरियों की धार्मिक किताब है, क्योंकि इसमें वो सब कुछ लिखा गया है जो अघोरी करते हैं मोक्ष की राह पर चलने के लिए। लेकिन इसमें अघोरियों के लिए चार कानून लिखे गए हैं, जिनमें से पहला है कि हर एक अघोरी को अपने एक गुरु की खोज करनी होगी। दूसरी सबसे जरूरी चीज है भभूत अपने शरीर पर लगाना। अब यह सुनकर आप सोचेंगे कि अघोरी ऐसा क्यों करते हैं, तो उसके पीछे कई कारण हैं। पहला ये कि खुद भगवान शिव भी अपने शरीर पर भभूत लगाते थे और अघोरी भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना चाहते हैं, इसलिए वो भी अपने शरीर पर भभूत लगाते हैं। और तीसरा कारण यह है कि अघोरी या तो बहुत गर्म जगह पर रहते हैं या फिर बहुत ठंडे जगह पर, इसलिए वो राख लगाते हैं जिससे कि उनका पूरे शरीर का तापमान नियंत्रित रह सके। अब जरा नजर डालते हैं एक सबसे जरूरी चीज पर कि क्या अघोरी इंसानों का मांस खाते हैं? तो हाँ बिल्कुल, वो ऐसा करते हैं, क्योंकि अगर वो एक बार इंसान के मांस को ग्रहण कर लें तो वो करीब एक महीने तक बिना कुछ खाए पिए जिंदा रह सकते हैं। तो ये थी अघोरियों की कहानी। कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। देखते रहिए Janhit Times. धन्यवाद, नमस्कार।